Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. कैसे हैं फ्रेंड? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। फ्रेंड, यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे JP University छपरा के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है। यह नोटिस छात्रों के साथ धोखा है या छात्र हित में फैसला है? आखिर इस नोटिस का क्या मतलब? क्योंकि आप सभी लोग एग्जाम का इंतजार कर रहे हैं, एग्जाम फॉर्म का इंतजार कर रहे हैं, चाहे आप स्नातक फर्स्ट सेमेस्टर सेशन तेईस सत्ताईस के स्टूडेंट हो, चाहे आप स्नातक पार्ट टू सेशन इक्कीस चौबीस के स्टूडेंट हो, चाहे आप स्नातक पार्ट थ्री सेशन बीस तेईस का स्टूडेंट हो, लगातार आप अपने एग्जाम का इंतजार कर रहे हैं, आप अपने परीक्षा फॉर्म भरने का इंतजार कर रहे हैं, बहुत सारे लोग रिजल्ट का भी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन छात्र छात्राओं के साथ लगातार धोखा हो रहा है। किस प्रकार से धोखा हो रहा है, चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूं और आपको समझाता हूं, क्योंकि JP University ने एक ऐसा नोटिस ही जारी कर दिया है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि जो भी JP University से सही और सटीक जानकारी निकल करके सामने आती है, मैं आप सभी के सामने जरूर प्रस्तुत करता हूं। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा, डेट यहां पर देख सकते हैं छब्बीस छः दो हज़ार चौबीस को यह नोटिस जारी हुआ। लेटर नंबर यहां पर देख सकते हैं। नीचे में आएंगे तो यहां पर आप सभी देख पा रहे होंगे माननीय कुलपति महोदय के अनुसार कुल सचिव का यहां पर आपको भी आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड, यहां पर आप सभी देख सकते हैं क्या कुछ लिखा हुआ है इस नोटिफिकेशन में। सेवा में प्रभारी प्रचार प्रचार सभी अंगीभूत एवं संबद्ध महाविद्यालय छपरा सीवान गोपालगंज यानी जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जितने भी कॉलेज आते हैं। विषय में देख सकते हैं स्नातक चार वर्षीय पाठ्यक्रम सीबीसीएस स्नातक सत्र तेईस सत्ताईस के प्रथम सेमेस्टर में नामांकित छात्र छात्राओं का पंजीयन प्रपत्र विलंब शुल्क के साथ जमा करने के संबंध में, यानी कि आप सभी यहां पर देख सकते हैं महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में निर्देशानुसार सूचित करना है कि माननीय कुलपति महोदय ने उपयुक्त सत्र में नामांकित छात्र छात्राओं का पंजीयन प्रपत्र प्रति छात्र से छह सौ रुपये एवं विलंब शुल्क पाँच सौ रुपये के साथ जमा करने हेतु तीस छः दो हज़ार चौबीस तक तिथि विस्तार करने की अनुमति प्रदान की है। अतः यूएमआईएस के माध्यम से नामांकित छात्रों का पंजीयन प्रपत्र विलंब शुल्क के साथ उपयुक्त तिथि तक जमा करना सुनिश्चित करेंगे। कहने का मतलब है कि जो भी छात्र एवं छात्राएं स्नातक प्रथम सेमेस्टर सेशन तेईस सत्ताईस में है, अगर उनका पंजीयन नहीं हुआ है तो यहाँ पर बताया गया है कि विलंब शुल्क के साथ तीस छः दो हज़ार चौबीस तक वह पंजीयन करा सकते हैं। फ्रेंड, सवाल यह है कि यह छात्रों के साथ धोखा हो रहा है या छात्र हित में फैसला लिया जा रहा है।
फ्रेंड, आप सभी जानते हैं, आप सभी को मैं पहले भी बता चुका कि आप सभी एग्जाम का इंतजार कर रहे हैं, परीक्षा फॉर्म भरने का इंतजार कर रहे हैं, अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। तो आखिर इस नोटिस का क्या मतलब? मान लीजिए कि जो भी छात्र तेईस सत्ताईस में अपना नामांकन कराया होगा, वह जब डेट आया होगा तो अपना नामांकन करा लिया होगा, अपना रजिस्ट्रेशन भी करा लिया होगा। तो यहाँ बार बार डेट बढ़ाने का एक ही मकसद है कि आपके एग्जाम को डिले किया जाए। यूनिवर्सिटी का मंशा साफ नहीं है कि आपका जल्द से जल्द एग्जाम लिया जाए। अगर मान लीजिए यूनिवर्सिटी का मंशा साफ रहता तो यह डेट बढ़ाने का क्या मतलब? मान लीजिए कि अगर 1500 स्टूडेंट है, 1500 में मान लीजिए कि अगर 1400 स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, 100 स्टूडेंट का नहीं हुआ है, तो मान लीजिए वो लोग नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो यहाँ बार बार डेट बढ़ाने का मतलब, चार पाँच दिन डिले करने का मतलब, दस दिन डिले करने का मतलब यही है कि यूनिवर्सिटी का मंशा साफ नहीं है। जिनका छूट गया छूट गया, मान लीजिए वह अगले सेशन के साथ रजिस्ट्रेशन करा करके एग्जाम देंगे। यहाँ आप सभी देख सकते हैं कि मान लीजिए सौ छात्र के लिए चौदह सौ स्टूडेंट का सेशन पीछे हो रहा है, तो इसको आप छात्र हित में फैसला कहेंगे, यात्रों के साथ धोखा कहेंगे। यूनिवर्सिटी लगातार ऐसे फैसले ले रहा है जिससे छात्र छात्राओं की परेशानी बढ़ते जा रही है, लगातार सेशन पीछे जा रहा है। तो यहाँ पर कुलपति महोदय को छात्र हित में फैसला लेना चाहिए, ना कि एग्जाम को डिले करने में। आपने देखा था कि JP University के जो कुलपति हैं उन्होंने कहा था कि लगातार एक साथ तीन सत्रों का एग्जाम लिया जाएगा, लेकिन अभी आप सभी देख पा रहे होंगे कि स्नातक पार्ट थर्ड का जो एडमिशन होने वाला है, जब तक पार्ट टू का एडमिशन, जब तक पार्ट टू का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक आखिर पार्ट थर्ड में एडमिशन होगा कैसे बीस तेईस वाले छात्र छात्राओं का। ठीक उसी तरह से आप सभी देख पा रहे होंगे कि इक्कीस चौबीस का जो सेशन है स्नातक पार्ट टू का, उनका भी वही हाल है, उनका भी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर यही कह सकते हैं कि JP University का मंशा साफ नहीं है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में और भी डिले हो और भी लेट हो, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई इंफॉर्मेशन नहीं आ रहा है कि आखिर आपका एग्जाम होगा तो कब होगा। यूनिवर्सिटी बस यही कह रही है कि बस दस दिन पर समय दीजिए, पंद्रह दिन समय दीजिए, इसके अलावा और कुछ नहीं कह रही है। वो भी समय आता है बीत जाता है, इसके अलावा और कुछ JP University में अभी हो नहीं रहा है। आप सभी धैर्य बना करके रखें, जैसे भी इस पर कोई नई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आप सभी को जरूर दूंगा। मुझे उम्मीद है कि आप सभी इस इंफॉर्मेशन से संतुष्ट हो चुके होंगे, क्योंकि लगातार इस पर बहुत ज़्यादा comment आ रहा था तो मुझे वीडियो बनाना पड़ गया। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक जानकारी दी जाती है। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।